Your Excellency, Pradhan Mantri Kishida, दोनों देशों के डेलिगेट्स, फ्रेंड्स फ्रम मिडिया, नवश्कार, सब से पहले मैं Pradhan Mantri Kishida और उनके प्रतिरी मंडल का भारत में हारदिक स्वागत करता हूं, पिछले एक वर्ष में, प्रधान Mantri Kishida और मैं कई बार मिले हैं, और हर बार मैंने भारत, जापान, समंधों के प्रति, उनकी पोजिटिविटी और प्रतिबद्धता को मैसूस किया है, और इसलिए आज उनकी यात्रा हमारे आपसी सहयोग का मोमेंटम बनाए रखने के लिए, बहुत उप्योगी रहेगी, फ्रेंट्स, आज की हमारी मुलाकात, एक और कारण से भी विशेश है, इस साल भारत जी ट्विंटी की अध्रिक्स्ता कर रहा है, और जपान जी सेवन की, और इसलिए अपनी अपनी प्रात्विक्ताओं और हीतों पर साथ वेकर काम करने का यह उत्तम अवसर है, आज मैंने प्रधान मंद्र किशिदा को भारत की जी ट्विंटी अध्रिक्स्ता की प्रात्विक्ताओं के बारे में विस्तार से बताया, हमारी जी ट्विंटी अध्रिक्स्ता का एक महत्मपुन स्थम्भ, ग्लोबल साउथ की प्रात्विक्ताओं को आवाज देना है, वसुधैव कुटुमकम को मानने वाली संस्कृती सभी को साथ लेकर चलने में विश्वास रखती है और इसलिए हमने ये पहल ली है फ्रेंट भारत जापान स्पेशल स्ट्रेजिक और ग्लोबल पार्टरसीप हमारे साजा लोकतांतरिक मुल्य और अंतरराष्टिय पठल पर रूल अप लॉग के सम्मान पर आधारित है इस साज़ेदारी को मजबूत बनाना हमारे दोनों देशों के लिए तो महत्पपुन है ही इससे इंडो पसिफिक शेत्र में शांती, समरुद्य और स्थिर्ता को भी बढ़ावा मिलता है आज हमारी बातचीत में हमने दीपक्षिय समंदों में हुई प्रगति की समिक्षा की, हमने रप्षा उपकराण और टेक्नोलोजी सहयोग, व्यापा, स्वास्थ और डिजिटल साज़ेदारी पर विचारों का आधान प्रदान किया सेमिकंडक्टर और अन्य क्रिटिकल टेक्नोलोजी में विश्वस्त सप्लाई चेंज के महत्व पर भी हमारे बीच सार्थक चर्चा हुई पिछले साल हमने अगले पाँच वर्षों में भारत में फाइव ट्रिलियन येन यानि तीन लाग बिस जार करोड रुपिये के जपानी निवेश का लक्षत ताई किया था यह संतोष का विशा है कि इस दिशा में अच्छी प्रगति हुई है 2019 में हमने इंडिया जापान इंडिस्टियल कंपेटिटिव ने इस पार्टर्शिप के स्थापना की थी इसके अंतरगत हम लोजिस्टिक्स, फूड प्रोसेशिग, MSME, टेक्स्टाइल्स, मशिनरी और स्टील जैसे छेत्रों में भारती इंडिस्ट्री की कंपेटिटिव नेस बढ़ा रहे हैं आज हमने इस पार्टर्शिप के सक्रियता पर भी परसंदता व्यक्त की मुंबई, अमदाबाद, हाई स्पीड रेल पर भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं मुझे इस बात की भी खुशी है कि हम 2023 को टूरिजम एक्स्चेंज वर्ष के रूप में मना रहे हैं और इसके लिए हमने Connecting Himalayas with Mount Fuji नाम का theme चुना है Friends, आज प्रधानमत्री किसिदा ने मुझे मैं महिने में हिरोशिवा से मैं होने वाली G7 Leader Summit के लिए निमंतरन दिया, इसके लिए मैं उनका रदय से धन्यवाद करता हूं इसके कुछ महिनों बाद सितंबर में G20 Leader Summit के लिए मुझे प्रधानमत्री किसिदी का फिर से भारत में स्वागत करने का आउसर मिलेगा हमारी बाद्चीत और संपरकों का यह सिलसिला इसी प्रकार चलता रहे और भारत जपान समन लगातार नई उचाईयों को छूते रहे इसी कामना के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं बहुत बहुत धन्वाद